हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आज देखिए मैं आपके साथ इस ब्यूटीफुल design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design ये प्यारा देखिए कितना लग रहा है। दो colour में मैंने इसे बनाया है। ये बहुत सुंदर, बहुत प्यारा design बनकर आता है। ये बहुत प्यारा लग रहा है इस तरह से। देखिए ये सीधी तरफ से ऐसे, ये उल्टी तरफ से इस तरह से बनेगा। उल्टी तरफ से यहाँ पर ये डबल धागा चलता है इसमें। बहुत गर्म, बहुत वार्म ये cardigan बनेगा। अगर आप अपने बच्चों के लिए बनाते हो तो बहुत सुंदर ये देखिए इस तरह से बनकर आएगा। इसमें मन चाहे आप कोई भी लाइट डार्क कैसे भी colour लगा सकते हो इस तरह से। और इसे बनाने के लिए जो हमने फंदे लेने हैं वो टेन के मल्टीपल से, ये ये वाला ये वाला design दस के मल्टीपल से, दस फंदे दस फंदे दस फंदे ऐसे करते हुए जाना है आपने इस design को बनाने के लिए। टेन टेन के मल्टीपल से फंदे डाल लेने हैं तो ये design आपका अच्छे से सेट हो जाएगा। यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं, बीस फंदे डाले हैं यहाँ पर हमने सिलाई में, ट्वेंटी फंदे नीडल में। फंदे डालने के बाद आपने पहले बॉर्डर बनाना है। बॉर्डर बनाने के बाद आपने सेकंड colour इसके साथ अटैच कर लेना है। और इस design की फर्स्ट रो सीधी तरफ से डलेगी, तो फर्स्ट रो सीधी तरफ से देखिए पहले ये पांच फंदे हम सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पांच। पांच फंदे ये बनाए ग्रीन से। अब ये पांच फंदे हम सेकंड colour से, अपने ये क्रीम वाले colour से मैं बनाऊंगी इस तरह से। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब ये दस फंदों का design है। इन्हीं दस फंदों को पूरी सिलाई में आपने बार बार रिपीट करते जाना है। दोबारा से रिपीट करेंगे तो पांच फंदे ये ग्रीन से बना लेंगे पहले, एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब ये लास्ट में पांच फंदे हमारे ये क्रीम से, एक, दो, तीन, चार, पाँच। ऐसे ही करते हुए अपने फर्स्ट रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। रो सेकंड उल्टी तरफ से पहले चार फंदे हम ऐसे ही क्रीम से बना लेंगे, एक, दो, तीन, चार। चार फंदे बनाने के बाद अब ये क्रीम फंदे को हमने ग्रीन से बनाना है ऐसे।
ये एक फंदा इस तरह से ग्रीन से बनाया। अब अपना ये क्रीम कलर लगाते हुए एक फंदा हम क्रीम से बना लेंगे इस तरह से। अब चार फंदे फिर से उल्टे ग्रीन कलर से, एक, दो, तीन, चार। अब ये दस फंदों का design है, इन्हीं दस फंदों को आपने रिपीट करते जाना है। चार फंदे पहले हमने क्रीम से बनाए, फिर इस क्रीम फंदे को ग्रीन से बनाया एक फंदा, फिर ग्रीन फंदे को क्रीम से बना दिया और चार फंदे फिर से उल्टे ग्रीन से बनाए। इसी design को बार बार रिपीट करते हुए देखिए दोबारा से रिपीट करेंगे। ये चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार। अब ये क्रीम फंदे को देखिए ऐसे उल्टी तरफ से एक फंदा ग्रीन से बना देंगे। अब ये ग्रीन वाला एक फंदा हम क्रीम से बनाएंगे इस तरह से। अब फिर से चार फंदे ये ग्रीन से, एक, दो, तीन, चार। ऐसे ही सेम टू सेम करते हुए आपने पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो थर्ड हमारी सीधी तरफ से, रो थर्ड पहले हमने ये चार फंदे कर दिए थे, पहले पांच बनाए थे, अब उल्टी सिलाई में चार हो गए। अब सीधी सिलाई है हमारी, अब यहाँ पर हमारे तीन फंदे होंगे, एक, दो और ये तीन। तीन फंदे ग्रीन से बनाने के बाद अब ये एक, ये दो, दो फंदे हमारे ये क्रीम से बनेंगे। ये ग्रीन फंदे को क्रीम से बनाएंगे, इसे भी ऐसे ही दो फंदे हो गए सीधे। दो फंदे सीधे बनाने के बाद अब हमने क्या करना है, अपना ये ग्रीन वाला कलर लगाना है और ये एक, ये दो फंदे सीधे बना लेने हैं इस तरह से। दो फंदे बनाने के बाद अब ये तीन फंदे हमारे क्रीम से सीधे बनेंगे, एक, दो, तीन। अब सीधी तरफ से ये हमारी थर्ड रो है, तो तीन फंदे पहले हमने ग्रीन से बनाए, फिर दो फंदे क्रीम से, फिर दो फंदे ग्रीन से, फिर तीन फंदे क्रीम से। <coughs> सॉरी, इसी design को आपने पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। बार बार इसी design को रिपीट करेंगे तो तीन पहले फंदे हम ग्रीन से बना लेंगे, एक, दो, तीन। अब ये दो फंदे हम क्रीम से बनाएंगे, एक, दो, फिर दो फंदे ग्रीन से, एक, दो। ये तीन फंदे हमारे देखिए क्रीम से बनेंगे, एक, दो, तीन, इस तरह से।
इस तरह से करते हुए आपने थर्ड रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब रो फोर उल्टी तरफ़ से। अब यहाँ पर क्रीम से बनेंगे दो फंदे। देखिए, ये एक और ये दो। अब ये क्रीम फंदे को भी ग्रीन से बनाएँगे। ये एक, ये दो, ये तीन फंदे उल्टे, ठीक है? तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद अब ये क्रीम वाले फंदे एक, दो, ये ग्रीन वाले फंदे को भी क्रीम कर देंगे, तीन। अब ये दो फंदे ग्रीन से उल्टे, एक, दो। अब इन्हीं दस फंदों को आपने बार बार रिपीट करना है। पहले क्रीम से दो फंदे बनाएँगे, फिर तीन फंदे ग्रीन से, तीन फंदे क्रीम से, फिर दो फंदे ग्रीन से। अब फिर से इसी design को रिपीट करना है हमने। दो फंदे पहले हम क्रीम से बना लेंगे, फिर ये एक, दो, तीन फंदे हमारे ग्रीन से, अब तीन फंदे हमारे क्रीम से बनेंगे, एक, दो, तीन। अब लास्ट में हमारे ये दो फंदे ग्रीन से। ऐसे करते हुए आपने ये पूरी रो बनाकर कंप्लीट कर लेनी है। अब सीधी तरफ़ से ये हमारी फिफ्थ रो है। पहले एक फंदा हम ये ग्रीन से बनाएँगे, ऐसे एक फंदा ग्रीन से ऐसे बनाया। अब ये चार फंदे हमारे ये क्रीम से बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, ठीक है। चार फंदे बनाए। बनाने के बाद अब ये चार फंदे हमारे ग्रीन से बनेंगे, ऐसे एक, दो, तीन, चार। अब एक फंदा ये क्रीम से, इस तरह से। अब देखिए ये फिफ्थ रो में हमने पहले फंदे को ग्रीन से बनाया, फिर चार फंदे हमारे ये क्रीम से बने, चार फंदे ग्रीन से, एक फंदा क्रीम से। ऐसे करते हुए हमने इन दस फंदों की design को बार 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 रिपीट करते जाना है। फिर से इसी design को रिपीट करेंगे। एक फंदा हम ऐसे ग्रीन से बना लेंगे, फिर हमारे ये चार फंदे बनेंगे क्रीम से, एक, दो, तीन और ये चार, इस तरह से। फिर चार फंदे हमारे क्रीम से, एक, दो, तीन, चार, और ये लास्ट का फंदा हमारा क्रीम से बनेगा।
इस तरह से। इस तरह से करते हुए ये रो फाइव भी हमने कंप्लीट कर ली है। अब रो सिक्स हमारी उल्टी तरफ़ से। तो देखिए रो सिक्स को कैसे बनाएँगे। रो सिक्स में ये पहले पाँच फंदे हमारे, ये एक, ये दो, ये तीन, चार और ये पाँच फंदे हमारे ग्रीन से बनेंगे। अब पाँच फंदे ही हमारे क्रीम से बनेंगे। अब ये पूरी रो इसी तरह से बनती जाएगी। एक, दो, तीन, चार। अब ये ग्रीन फंदा भी क्रीम से, इस तरह से। तो ये दस फंदों का design है, इन्हीं दस फंदों को रिपीट करेंगे। पाँच फंदे ग्रीन से, पाँच फंदे क्रीम से। अब इस क्रीम फंदे को भी ग्रीन ही बनाना है हमने। तो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच फंदे उल्टे। अब फिर से एक, दो, तीन, चार और ये ग्रीन फंदा भी क्रीम से पाँच। इस तरह से करते हुए रो सिक्स हमने पूरी कंप्लीट कर ली है। अब ये आधी डब्बी बन गई है हमारी। ये छह रो बनाने के बाद ये आधी डब्बी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब इसी design को दोबारा से हमने रिपीट करना है। फिर से इसी design को चलाएँगे तो देखिए कैसे करेंगे। अब ये एक, दो, तीन, चार फंदे हो गए हमारे सीधे क्रीम से, ठीक है। अब ये वाला <clears throat> फंदा ग्रीन से बनेगा। अब ये वाला फंदा हमारा क्रीम से बनेगा इस तरह से। फिर चार फंदे यहाँ पर, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे। अब रो सेवन में देखिए हमने क्या किया, पहले चार फंदे हमने क्रीम से बनाए, फिर एक फंदा ग्रीन से, फिर एक फंदा क्रीम से, फिर चार फंदे हमने ग्रीन से। इसी design को बार बार रिपीट करेंगे तो दोबारा से बनाएँगे तो ये चार फंदे पहले एक, दो, तीन, चार, ये चार फंदे हमने क्रीम से बनाए। अब इस एक फंदे को हमने ग्रीन से बनाना है, इसे ऐसे ग्रीन से बनाएँगे। अब ये वाला फंदा हमारा क्रीम से बनेगा। अब ये लास्ट के चार फंदे हमारे ग्रीन वाले जो ग्रीन से ही बनेंगे। ऐसे करते हुए हमने सेवन्थ रो पूरी बनाकर कंप्लीट कर लेनी है फ्रेंड्स, इस तरह से। अब सेवन्थ रो बनाने के बाद रो एट हमारी उल्टी तरफ से देखिए किस तरह से बनेगी। एट्थ रो में हमारे ये तीन फंदे पहले ग्रीन से आएँगे, ये तीन, ये एक, ये दो, ये तीन। तीन फंदे उल्टे बनाने के बाद अब इस ग्रीन फंदे को भी हमने ऐसे एक, दो क्रीम से बना देना है। अब इस ग्रीन फंदे को और क्रीम फंदे को दो फंदे ये इस तरह से उल्टे ग्रीन से बनेंगे। अब ये तीन फंदे हमारे क्रीम से, एक, दो, तीन। अब पूरी सिलाई में हमने इसी design को बार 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 रिपीट करते जाना है। तीन फंदे ग्रीन से, दो फंदे क्रीम से, दो फंदे ग्रीन से, फिर तीन फंदे क्रीम से। दस फंदों का design है। इन्हीं दस फंदों को आप बार बार रिपीट करोगे तो दोबारा से ये तीन फंदे हमारे ग्रीन से, एक, दो, तीन। अब ये दो फंदे हमारे क्रीम से, एक, दो, दो फंदे ग्रीन से, एक, दो। अब तीन फंदे हमारे ये, एक, दो, तीन फंदे क्रीम से। ऐसे करते हुए हमने ये पूरी एट्थ रो बना ली। अब नाइन्थ रो हमारी सीधी तरफ से देखिए इस तरह से। पहले दो फंदे हम क्रीम से बनाएंगे, ये एक, ये दो, फिर ये फंदा हमारा ग्रीन से बनेगा। देखिए ये एक, ये दो, ये तीन, तीन फंदे हो गए हमारे ग्रीन से। अब ये एक, दो, तीन फंदे क्रीम से, ये बनाने के बाद लास्ट में ये दो फंदे हमारे ग्रीन से। तो ये दस फंदों का हमारा design है। इन्हीं दस फंदों को आपने बार बार रिपीट करते जाना है। दो फंदे ये सीधे क्रीम से, फिर ये तीन फंदे हमारे ग्रीन से, तीन फंदे क्रीम से, फिर दो फंदे सीधे ग्रीन से, इस तरह से करते हुए। मैं कलर भी साथ में, रो भी बार बार आपको इसीलिए बता रही हूँ ताकि कोई भी आपको कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि इसमें डबल धागा चल रहा है। मैंने ये बीस फंदों पर design बनाया है, आप पहले सेम टू सेम मेरे साथ बीस फंदों पर ही design को बना कर देख लेना, ठीक है। अब ये एक, ये दो फंदे हमारे क्रीम से बने। अब ये तीन फंदे हमने ग्रीन से बनाने हैं, एक, दो, तीन। अब दो फंदे हमारे फिर से क्रीम से बनेंगे, ये एक, ये दो और ये तीन। तीन फंदे हमारे ये क्रीम से बनेंगे, ठीक है। तीन फंदे ग्रीन से, तीन फंदे क्रीम से। अब ये दो फंदे हमारे दोबारा से ग्रीन से बनेंगे लास्ट में, इस तरह से। इस तरह से करते हुए हमने पूरी नाइन्थ रो बना ली। अब रो टेन हमारी उल्टी तरफ से, उल्टी तरफ़ से देखिए कैसे करना है। ये एक फंदा हम ग्रीन से बनाएँगे। एक फंदा बनाने के बाद अब ये एक, दो, तीन, चार फंदे हमारे क्रीम से बनेंगे। अब एक, दो, तीन, चार फंदे हमारे ग्रीन से और ये एक फंदा हमारा क्रीम से। अब यही दस फंदों के design को बार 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 आपने रिपीट करना है। दोबारा से रिपीट करेंगे तो देखिए कैसे करेंगे। एक फंदा ग्रीन से बना लेंगे, फिर चार फंदे क्रीम से, एक, दो, तीन, चार, और ये एक, दो, तीन, चार फंदे हमारे फिर से ग्रीन से और एक फंदा हमारा क्रीम से। ऐसे करते हुए ये पूरा design हमारा बनकर कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद आपने इसे क्या करना है, फ़र्स्ट रो से दोबारा से स्टार्ट करना है और इस design की फ़र्स्ट रो ये हमारे आए थे पांच फंदे ग्रीन से, पांच फंदे क्रीम से, पांच फंदे ग्रीन से, पांच फंदे क्रीम से। यहाँ पर देखिए ये पांच फंदे अब ग्रीन से बनेंगे ये वाले, फिर पांच फंदे क्रीम से बनेंगे, फिर पांच फंदे ये ग्रीन से, पांच फंदे क्रीम से। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो वीडियो को दोबारा चलाइए और देखिए तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगी। और ऐसे design को बनाते समय देखिए ये बिल्कुल स्ट्रेच हो रहा है, अच्छे से बन रहा है। पीछे धागे को बिल्कुल नहीं खींचना है, धागे को ऐसे थोड़ा सा लूज रखते हुए बनाना है, ठीक है। आगे आगे इस design को बनाते जाइएगा, ये इस तरह से ब्यूटीफुल design आपका रेडी हो जाएगा। बहुत सुंदर, बहुत प्यारा design है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जिस भी प्रोजेक्ट में ट्राई करेंगे मेरे साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो अगर आज की वीडियो आपको पसंद आई हो, बताने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं फिर मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.